आज हम लाए हैं एक सैंटिफिक सर्वाइबल मूवी जो मैंने हाली में नेट्फिक्स पर देखी थी यह अपोकलिप्स के बाद यानि जब प्रित्वी में लाइफ लगबग मिट चुकी है तब की कहानी है यह उन लोगों की सर्वाइबल स्टोरी है जो एपोकलिप्स के बाद इस प्रित्वी पर सर्वाइब कर रहे हैं हमने प्रित्वी के सारे पेड़ पौधे कार डाले यहां की हवा को इतना दूशित कर दिया है कि सांस लेना भी मुश्किल हो गया है हमने अपने प्लैनेट को इ एक ऐसी सर्वाइबल साइंटिस्ट है इतनी पुरी सिट्वेशन में उसने किस तरह सर्वाइब किया और क्या वो हमारे प्लैनेट को रहने लाइक बना सकी इन सबी सवालों के जवाब हमें इस मुवी में मिलेंगे तो चलिए दोस्तों इस मुवी को देखते हैं जिसका ना सकेंड दुनिया के हर कौने में लोग भारी संख्या में मर रहे हैं जो लोग बचे हैं उनने बहुत सारे रोकेट्स में एक स्पेस स्टेशन में लेके जाते हैं जो जूपेटर पर बना है इस स्पेस स्टेशन को नाम है आई-ओ अब धरती पर एक अंडर गाउंड को दिख तो आग परपल करल की हो जाती है इसका मतलब है कि यहां की हवा हद से जादा पॉलिटेट हो गई है उसे हरानी होती है कि यह कीडे इस जरेली हवा में जिन्दा कैसे रह सकते हैं और फिर अपनी रिसर्च के लिए वो कीडों का सैंपल भी ले लेती है और तब वो उस आर्ट गेल्डी की एक पुरानी पेंटनी को निहारती है और कुछी देर में उसका आउक्जियन स्रेंडर खाली होने लगता है और वो तुरन त भार बागती है देखे कि भार की दुनिया कैसी है हर तरफ धुआ ही धुआ होता है और दूर दूर तक कोई इनसा नहीं होता सैम तेजी से अपनी काड़ी से नए स्रेंडर निकालती है और चैन की सांस लेती है लगता है सच मुछ फ्यूचर में दुनिया ऐसे होने वाली है वापस जाते वे रोड पर क्लीन आउक्जियन लिखा होता है इसका मतलब है कि यहां से आगे की हवा कुछ हद तक सांस लेने लाइक है यह जादातर पहाड़ी लाके हैं जहां अभी भी साफ हवा पाई जाती है और इनी लाकों में कुछ रिसर्च सैंटर्स में सैंटिस्स सर्वाइवल कर रहे हैं निचली जगों के लोग इस धर्ती को टाटा बाई बाई करके ऊपर जा रहे होते हैं मतलब स्पेस में जा रहे हैं दरसल सैंट के पापा भी एक सर्वाइवल सैंटिस्ट है जिनका आटूट विश्वास है कि आज भी धर्ती रहने लाक बन सकती है और इस बात पर वे दिन रात मेहनत कर रहे होते हैं और काफी रिसर्च करते हैं अब सैंट अपनी जगे पर पहुंचती है और यहां पर आग बिलकुल भी परपल नहीं है अब क्योंकि वो बहुत ही पलुटेट जगे होकर आई है इसलिए वो किसी लिक्विट से खुद को साफ करके अपनी लैब में जाती है शायद इस वक्त उसके पापा यहां पर नहीं है और फिर वो कम्पिटर पर अपने वाइफरेंड का मैसेज पढ़ती है जो जुपिटर के आई-उए स्पेस स्टेशन में है वो सेम को रोज मैसेज करता है कि तुम भी यहां जाओ तब सेम बताती है कि वो और उसके पापा धरती पर क्यों रुके वे हैं और वो क्या कर रहे हैं दरसल उसके पापा की रिसर्च इस विशह पर थी कि जब तक इस दुनिया में मदुमक्षी रहेगी तब तक यह दुनिया मिट नहीं सकती यह बहुत ही इंपोर्टन बात है जरा ध्यान से सुनिये दोस्तों मदुमक्षी को मामली मत समझिये यह धरती का संतुलन बनाये रखने के लिए बेहाद जरूरी काम करते हैं यह जब फूलों से रस इखटा करते हैं तो उनके प्राग यानी पॉलेंस इनके शरीर पर लगते हैं और जब मदुमक्षी दूसरी जगे जाती है तो इन पौदू का पॉलेंड वहाँ पर गिर जाता है और इस तरह उस जगे पर पेड़ पौधे पनपते हैं और इने की वज़े से कई पेड़ पौधे हुगते हैं और धर्ती हरी भरी रहती है और जहां पेड़ पौधे होते हैं वहाँ साफ हवा की कमी कैसे हो सकती है इसलिए अगर अपने घर के आसपास मदुमक्षी का कोई भी च्छता दिखे तो उसे जलाएं मत और ना इसको डिस्ट्रॉई करें बलकि किसी ऐसी सर्विस को बुलाए जो मदुमक्षी को बिना हानी पहुँचाए छटे को हटाकर उन्हें पेड या जंगल के बीच छोड़ सकें और इनकी इंपौटेस को जानते वे सेम के बापा मदुमक्षी को पाल रहे थे और उन पर रिसर्च कर रहे थे यही वो जीव हैं जो दुन्यों को पहले जैसा और हरावरा जीने लाइक बना सकते हैं फिर सेम भार जाती है और वहां एक मदुमक्षी को उठा कर अंदर ले आती है और एक बाक्स में डालती है इस बाक्स में उस पुरानी आर्ट गैलरी का माहल है जहां सेम को किडे मिले थे लेकिन कुछी देर में मदुमक्षी मर जाती है यह टेस्ट भी फेल हो जाता है और बेचारी मदुमक्षी भी मर गई और तबी सैम का boyfriend message भेजता है कि अब धर्ती की हवा को बिल्कुल भी purify नहीं किया जा सकता तुम और तुम्हारे पापा जल्दी से जल्दी यहां जाओ लेकिन सैम को पूरा यकिन है कि उसके पापा की finding एकदम सच है और वो ठान लेती है कि वो अपने पापा की research को पूरा करके रहेगी और प्रित्वी पर ही रहेगी उसके पापा प्रित्वी पर बचेवे लोगों को हिम्मत देने के लिए रोज एक broadcast करते है कि यह दुनिया पहले जैसी बन सकती है हिम्मत से काम लेजिए यहां से भाग कर स्पेस में जाना इसका solution नहीं है और उनकी गैर हाजरी में सेम उस message को बार बार broadcast कर रही होती है फिर दिखाते हैं कि इस तरह की situation में सेम की रोज की जिन्दगी कैसे चलती है और यह क्या खाती है घर के पीछे ग्रीन हाउस है जहां सेम कुछ सबजियां होगा लेती है और इनी को खा करो जिन्दा रह रही है वो रोज अपने पापा की रिसराच वीडियो देखती है और टेलेसकोप से आयों को देखती है यही उसकी लाइफ है फिर एक दिन उसका वाइफरेंड मैसेज करता है कि सारे स्पेस सैंटेस ने मिलकर स्पेस में कैसी जगे खोज निकाली है जिसका परियावरन बिल्कुल धर्ती जैसा है इस जगे का नाम है प्रोक्सिमा सैंटूरी सैम इतना ही पढ़ती है कि स्क्रिन पर डिस्टरबेंस होने लगता है लगता है कि कोई वायर कट गई है और पिर सैम वायर लेने के लिए फिर से उस आर्ट गैलरी में जाती है और वहाँ की पुरानी पेंटिंग से संबंदित कुछ बुक्त उठा लेती है और फिर वायर लेकर वहाँ जाती है और फिर वायर लेकर वहाँ से जाने लगती है तब ही अचानक बहुत ही भारी तूफान उस दिशा में आ रहा होता है अगर तूफान आया तो हर तरफ से पर दूशी थवा आएगी और घबराकर सैम वहां से तुनंत निकल दिये और अपने घर पर पहुंचती है वो देखती है कि दिया परपल रंका हो गया है मतलब दूशी थवा वहां पहुंच चुकी है और फिर बहुत तेज हबा चलने लगती है और फिर सैम टेप से खिड़की और दर्बाजे को सील करती है लेकिन उसका कोई फायदा नहीं होता और इस तरह पर दूशी थवा घर बर में फैल जाती है और कोई रास्ता ना पाकर वो खर के अंदर ही और खिचन मास पहन कर सिस्टम पर बैठी रहती है फिर वो कंप्यूटर स्क्रिन को वायर से कनेक्ट करती है और बॉयफरेंड का मैसिज पढ़ने लगती है उसमें लिखा होता है कि आयो से प्रॉक्जिमा सेंटरी पहुंचने में 10 साल लगेंगे इसलिए हमने पूरे स्पेस स्टेशन को वहां ले जाने का फैसला किया है और वहां जाकर पता चलेगा कि हम इनसान वहां कैसे रहेंगे लेकिन हमें ये रिस्क लेना ही पड़ेगा इसलिए धर्टी से कई स्पेस शिटल आयो आने वाले हैं और आकरे स्पेस शिटल चार दिन में प्रिथवी से निकलेगा उसके बाद अगर कोई वहां पर रह गया तो उसको बचाने कोई नहीं आगा इसलिए तुम और तुमारे पापा जल्दी से उसमें चड़कर आ जाना अब ये पढ़कर सैम एकदम सुनो जाती है और उसको कुछ नहीं सुचता वो चुपचाब लेड़ जाती है अगले शॉट में सैम बीच पर खड़ी होती है और उसमें मास्क भी नहीं पहना होता है और वो बड़े या आराम से सांस ले पाती है वो खुद चौंग जाती है कि सांस लेना इतना सन कबसे हो गया तब उसका सपना टूट जाता है और वो अचानक से उड़ती है और घर के बाहर का दिया भी नॉर्मल कलर का होता है लगता है तूफान निकल गया है और हवा फिट से जरा क्लीन हो गई है और फिर सैम अपने रिसर्ट के सबसे जरूरी सैंपल्स को यानि मदुमक्यों को देखने जाती है लेकिन वहाँ एक भी मदुमक्य नहीं बची होती है सबको तूफान उडाले गया होता है अब सैम टैंशन में और बेवसी के मारे चिल्दाने लगती है और इतने सालों से वो और उसके पापा जो रिसर्ट कर रहे थे वो सब कुछ मिट्टी में मिल चुका होता है फिर वो तुरंत अंदर जाती है और मैसेज टाइप करने लगती है कि हमारे सारे सैंपल्स मिट गए है मैं हिमत और उम्मीद दोनों खोच चुकी हूँ तूफान सब कुछ मिटा चुका है अब मैं चाहूं भी तो आकरी शेटल तक नहीं पहुँच सकती क्योंकि मेरे पास ऑक्जिन सेंटर बचे ही नहीं है मैसेज भेज़कर वो टूटकर रोने लगती है फिर वो भार आती है तो दूर एक बलून दिखता है और वो चौकर उसको देखती है इतने में बलून लैंड करता है और उसमें से एक आपनी बाहर गिरता है इसका नाम है माईका और आते ही वो लैट इट जला कर देखता है तो पता चलता है कि यहां पर हुआ नौर्मल है फिर वो अपना मास्क उतार कर सैम से कहता है क्या मैं साइंटिस्ट हरी से मिलने आया हूँ उनका ब्रोडिकास सुनकर मैं इतनी दूर आ गया हूँ और मुझे उन से कई सारे सवाल भी पूछने है सैम छूट कहती है कि मैं हैरी की एसिस्टेंट हूँ और वो रिसर्च के लिए दूसरे जगे पर गए है फिर माईका पानी मांगता है और सैम उसको पानी लहा कर देती है जो ब्राउन कलर का होता है फिक्र मत करो यह प्यूरिफाइड वाटर है माईका अंदर आकर पोचता है कि मिस्टर हैरी कहा गए है दरसल वो एक पहाड पर किसी नई स्पीसीज की रिसर्च करने के लिए गए है माईका बताता है कि अगर मुझे मेरे सवालों का जबाब नहीं मिला तो मैं अपने एर बलोन में वापस चला जाओंगा और उस लास्ट स्पेस शेटल को पकड़ लूँगा सैम मनी मन सोचती है कि इस आदमे की मदद से मैं भी उस शेटल तक पहुंच सकती हूँ लकिन फिलाल वो कुछ नहीं कहती फिर वो माईका के लिए खाना लेने जाती है पर माईका कहता है मैं जानता हूँ तुम्हारे पास खाने को जादा कुछ नहीं होगा जो भी है तुम अपने लिए बचा कर रख लो मुझे भूक नहीं है लेकिन असल में उसको बहुत भूक लगी होती है तब सैम एक बास्केट भर कर सबज़या लेकी आती है और ये देखकर माईका के मुँ में पानी आ जाता है फिर सैम उसको खाने के लिए शहद भी देती है बेचारा स्पून कुछ चारता ही रह जाता है सैम पूछती है क्या तुमने रास्ते में कोई जिन्दा जानबर या पक्षी देखा माईका कहता है मुझे एक भी जिन्दा जीब जन्तु नजर नहीं आया अच्छा ठीक है लेकिन तुमने बीच पर कुछ देखा और इस सवाल पर माईका बिल्कुल हरार हो जाता है दरसल सैम को अक्सरे सपना आता है कि वो बीच पर खड़ी हो कर साप हवा में सांस ले रही है इसलिए वो ऐसा पूछ रही थी सैम बताती है कि हैरी को लोटने में दो हपते लग जाएंगे इसलिए माईका वही रुखने का फैसला करता है फिर सैम उसको अपनी रिसर्च दिखाती है ओ, काफी अच्छा कमरा है क्या ये मिस्टर हरी का कमरा है हाँ, लेकिन उसके अंदर वो मुझको भी अलाव नहीं करते अब उसकी लेब और रिसर्च को देखकर माईका बिल्कुल इचकेतर जाता है अब अगली सुबह सैम उस प्राणी पेंटिंग से रिलेटेड बुक्स पढ़ रही होती है फिर वो भार आकर माईका से कहती है कि कल तूफान में यहां का सब कुछ दितर बितर हो गया उन्हें फिक्स करने में मेरी मदद करो वो उसकी हेल्प करता है और विन डिरेक्शन दिखाने वाली मशिन को सिधा करता है फिर वी अंदर जाते हैं और माईका सैम की बुक पढ़ने लगता है और तब सैम अपने बॉयफरेंट के बारे में बताती है और माईका भी अपने कई एक्स्पूरियंसेस के बारे में बताने लगता है और इस तरहे दोनों भुट दिन बाद अपना दिल खोल कर किसी से बाते कर रहे होते हैं अब सैम को मायका पर विश्वा सुने लगता है और वो अपने पापा के बारे में बताने लगती है हैरी और कोई नहीं मेरे पापा है और ये सुनकर मायका बिल्कुली चौंग आता है फिर हो मायका को अपना ग्रीन हाउस दिखाती है उस रात वो अपने पापा की रिसर्च वीडियोस प्ले करती है जब दुनिया प्रदुशन के कारण मिटने लगे थी तो हैरी ने लूसी नाम के सुवर पर रिसर्च की थी दरसल लूसी बहुत ही परदुशी जगे में भी सर्वाइब करने की शमता रखती थी इसलिए हैरी इस रिसर्च में लगा वा था कि अगर इस दिस्तिती में लूसी जिन्दा रह सकती है तो हम इनसान भी जिन्दा जरूर रहेंगे लेकिन आखर में लूसी भी परदूशन के कारण मड़ जाती है और फिर हैरी का एक इंटर्वी चल रहा होता है जिसमें बताते हैं कि धरती से लोग स्पेस डिस्टेशन में जा रहे हैं लेकिन हैरी जाने से बिल्कुल मना कर देता है उसका अटूट विश्वास है कि ये हमारे धरती है और इसे हमें ठीक करना है इसे हमने खुद परदूशित किया है और अब हम यहां से दूर भागने की कोशिश कर रहे है ये बिल्कुल गलत है मैं यहीं रहकर इसको ठीक करना चाहता हूं और यही विश्वास सैम का भी है अगले दिन माय का किसी दरे सैम की कमरे में चला जाता है और वहाँ एक फोटो को देखकर पूचता है क्या ये तुम्हारी मा है सैम कहती है हाँ लेकिन वो अब नहीं रही माय का टेंशन में पोचता है तुम्हारी मा तुम्हारे पापा की वज़े से मरी है राइट क्या वकवास कर रहे हो और नहीं तु क्या हैरी की जित की ही वज़े से तुम्हें और तुम्हारी मा को यहां रहना पड़ा वरना तुम दोनों तो कब के आयो में पहुंच गई होते हैं फिर वो जाकर हैरी का कमरा खोल देता है और उस कमरे में इतनी धूल होती है कि माई कब बिल्कुल इचौंग जाता है वो सैम से पूछता है सच बताओ तुम्हारे पापा कहा है क्योंकि यहाँ पर धूल पड़ी है और इसका मतलब है कि वो काफी दिनों से यहाँ पर नहीं है तब हमको एक फ्लेश्वेक दिखा जाता है कि सैम लेब में अपना काम कर रही है और उसने और उक्जन पहना होता है तब उसके पापा हैरी आते है और सैम बिल्कुल इचौंग जाती है कि वो बिना मास्क के कैसे सांस ले रहे है वो डाणती है कि प्लीज ऑक्जन पहन लो लेकिन हैरी कहता है मुझे उसकी जरुवत नहीं है तुम मेरी बात ध्यान से सुनो और अगले स्पेश शेटल में यहां से निकल जाओ पापा ये आपकी रिसर्च है इसलिए मैं इसको अधूरा छोड़ कर नहीं जा सकती देखो सैम ये कोई खेल नहीं है तुमारी मा को तो मैं खो चुका हूँ और अब तुमको नहीं खो सकता दरसल हैरी अपने ब्रोड़कास्ट में सब को बता रहा होता है कि हम मिलकर इस धर्टी को फिट से रहने लाइक बना सकते हैं वो हमेशा से आईउ पर जाने की खिलाब था लेकिन उसने अपनी पतनी और बेटी को जाने से कभी मना नहीं किया था लेकिन सेम और उसकी मा को हैरी पर पूरा विश्वास था और इसलिए दोनों यहें रुख गए लेकिन धीरे धीरे सेम की मा बिमार पड़ गई और एक दिन बेचारी अचानक मर गई और तब से हैरी को अपनी डिसर्ट पर विश्वास उठने लगा था और वो सेम को यहां से जाने के लिए कह रहा था पर सेम हैरी को छोड़ कर नहीं जाना चाहती थी इसलिए तीन चार दिन बाद हैरी की मौत हो गई और सेम ने अपनी मा की कबरे के पास है हैरी को जफना दिया था अब सारा साथ जानकर माईका कहता है कि कम से कम अब तो मान जाओ कि यहां कुछ नहीं हो सकता तुम भी मेरे साथ चलो और हम उस आगरी शेटल में चले जाएंगे लेकिन हवा की दिशा के अनुसार ठीक वक्त पर हमें निकलना होगा क्योंकि हमें एर बलून में ही शेटल तक पहुँचना है अब इस तरह पर ठीक वक्त का इंतजार कर रहे होते हैं सैम अपने बाइफरेंट को मैसेज करती है जैसा तुमने चाहा वैसा होने वाला है यहां मेरी डिसर्ट करने के लिए कुछ नहीं बचा है और अब लास्ट शेटल में मैं भी आयो आ रही हूँ फिर मायका का बैक खुल कर देखती है तो उसमें गन और कुछ बलट्स होते हैं उसमें एक डायरी होती है और सैम उसको पढ़ती है दरसल मायका किसी से बहुत प्यार करता था इतना ही नहीं वो अपनी फैमली को भी खोच चुका था अब यह सब पढ़ कर सैम उसके बहुत ही दुखी होती है और बाहर मायका हवा के दिशा को चेक कर रहा होता है सैम अपनी जरुट की चीज़े पैक कर रही होती है उसकी मदद के लिए मायका मदव्ख्यों के खाली बॉक्सिस को लेने जाता है लेकिन वहां किसी चीज़ को देकर तुरंद सैम के पास भागा आता है और उसे वाक्सेस के पास लेके जाता है वे देखते हैं कि इतने भारी भरकम तोफान के बाद भी एक मदमक्यों की रानी है मतलब हैरी की थोरी सच निकली लेकिन इस अकेली मदमक्यों को रखकर कोई रिसर्च नहीं की जा सकती और इसलिए सैम स्कोरने देती है अब फिर शाम को सैम का वाइफरेंड मैसेज करता है कि ये तुमारे ले मेरा लास्ट मैसेज है इसके बाद तुम मेरे मैसेज का इंतिजार मत करना क्योंकि मुझे प्रॉक्जिमा सेंटरी में एक रिसर्च का काम मिल चुका है जो बहुत ही इंटरस्टिंग काम है इसमें मुझे दस साल से भी जादा लग सकते है और अगर दस साल बाद तुम मुझे याद रही तू देखा जाएगा इस तरह का ब्रेक अप लेटर पढ़कर सेम माईस हो जाती है चुकि वो सिर्फ अपने वाई फ्रेंड के लिए आयो पर जाना चाहती थी अब लेकिन ये मैसेज पढ़ने के बाद वो बेचारी टूट जाती है बाहर हवा के दिशाप भी ठीक नहीं होती और माईक का अंदर आ जाता है और सेम को इतना माईस होता देखकर वो उसको खाना पका कर देता है और हंसी मजा करके उसको हंसाने की कोशिश करता है और इस तरह इन दोनों की नजदेकिया बढ़ती जाती है और फिर अगले दो दिन वो बहुत ही खुशी से रहते हैं अब उस रात सेम आस्मान को देखती है उसके पापा जितने प्यारे हैं उतने प्यारी ये धरती भी है इसको छोड़कर जाना की बात सोचकर उसको बहुत ही दुख होता है तब एर बलून बीप करने लगता है मतलब हवा की दिश्याप बिल्कुल ठीक है और वो उड़ने के लिए बिल्कुल तयार है अगली सुबह रेडियो पर इमर्जनसी न्यूज आती है कि इस पर शेटल जहां से निकलने वारा था उस जगे पर कोई टेकनिकल प्रावलम है इसलिए अब शेटल दूसरी जगे से निकलेगा जो इस जगे से बहुत ही दूर है और सिर्फ 24 घंटों में इने वहां पहुँचना होगा जो लगबग नामुकिन है अब माई का टेंशन में किचन में तोड़ फोन मचा देता है कि मनहुद जगे पर मुझे आना ही नहीं चाहिए था मेरे और मेरे परिवार की मौत का कारण सिर्फ तुमारे पापा है हैरी के प्रोड़कास्ट को सुनकर मुझे विश्वास होने लगा था कि ये धर्ती फिर से रहने लाइक हो जाएगी इसलिए ना तो मैं आयो गया और ना ही अपने परिवार को जाने दिया और आज मेरा पूरा परिवार मिट गया है और अब मैं भी मढ़ जाऊंगा और अपनी बेबसी में वो सब कुछ कह रहा होता है अब सैम में उसकी बाते सुनकर बड़ी दुखी होती है अब सैम माईका जैसे दूसरे लोगों को ठीक इनफर्मेशन देना चाहती है वो नहीं चाहती है कि उसके बापा के भरोसे कोई भी धर्ती पर है इसलिए वो उसी फ्रिक्वेंशी में ब्रोड़कास्ट मेसेज करती है कि मेरे पापा एक साल पहले इस दुनिया से चल बसे थे और अब हम कोई रिसर्च नहीं कर रहे है इसलिए अब धर्ती पर रहने की कोई उमीद नहीं है अगर कोई यहां बचा है तो प्लीज लास शटल में जाकर आयो पहुंच जाओ यह ब्रोड़कास्ट करकी वो माईका के पास जाती है अगर इने 24 गंटों में वहां पहुंचना है तो बलून के लिए बहुत ज़ादा हीलियम गैस की ज़रुत होगी पर माईका के पास उतना हीलियम स्टॉक नहीं होता इसलिए वह बहुत ही टेंशन में होता है लेकिन सैम उसको शांत करते हुए कहती है मैं जानती हूँ कि हीलियम कहां मिलेगा वहां जाना ज़रा मुश्किल है क्योंकि वहां पलूशन बहुत ज़ादा है लेकिन हम मैनेज कर सकते हैं और ये कहकर वह बहार निकलते हैं सैम दिया बुझा देती है क्योंकि अब उसकी कोई जरुवत नहीं है फिर वह अपने चीज़े पैक करके निकलते हैं और एर बलून को भी साथ ले जाते हैं तांकि अगर हीलियम मिल गया तो वहीं से भी स्पेश रिल्ल की और निकल पड़ेंगे अब उस जगे से पहले सैम एक स्वाट पर रुखती है और उस आर्ट गैल्डी को देखती है फिर वह आगे बढ़ते हैं तो वहां कई हीलियम स्रेंजर्स को देखकर मायका बहुत ही खुश होता है और उस रात में वहीं रुख जाते हैं अब सुबह मायका बलून में हिलियन गैस भरता है दरसल सैम आयो नहीं जाना चाती लेकिन उसके पास और कोई आप्शन नहीं होता इसलिए वो मायका की बात मान गई थी ऐसा हर किसी के साथ होता है न चाहे जान पर ही क्यों ना आ जाए ऐसी कुछ चीज़े हैं जिने हम नहीं करना चाते सैम की भी बिलकुल यही हालत होती है वो अचानक गाड़ी में बैठकर कहती है कि मैं दस मिनट में लोटकर आऊंगी और मायका कहता है कि एक घंटे के अंदर हमें निकलना है जल्दी आ जाना ठीक है कहकर वो आर्ट गैलरी के अंदर जाती है लगता है उसे इस जगे और यहां की पेंटिंग से खास लगाव है फिर वो एक दरवाजा खोलती है तो वहां अच्छी रोशनी होती है और लगता है हवा भी साफ है फिर वो पूरी गैलरी में घुमकर उस पेंटिंग पर आकर रुकती है जिसको वो हमेशा नहीं हारती थी तब वहां मायका आ जाता है क्योंकि सैम का ऑक्षिजन खत्मोने वाला होता है और उसको अभी चेंज करना पड़ेगा लेकिन सैम उसे पेंटिंग के बारे में बताने लगती है फिर कहती है कि जब पापा लूसी पर रिसर्च कर रहे थे तो एक दिन मैंने उनके सामें लैटर जलाय था आग परपल कलर की हुआ करती थी लेकिन तम मैंने कोई मास्क नहीं पैना था मायका फिर कहता है कि तुम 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 अउक्जेंस लेंडर को ले लो और जल्दी लगाओ ये कहकर वो जरा दूर चला जाता है तब सैम कहती है तुम आईयो में जाकर सब को बता दो कि ये प्रिथवी खुद को ठीक करने की शमता रखती है पर इसमें छोड़ा वक्त लगेगा और हमें इस धरती के नई वातावरण में अपने आपको एडियस करना सीखना होगा अगर मैं मास्क के बिना यहां जिन्दा रही तो तुम ये ख़बर आयो के लोगों को दे देना अब ये कह कर वो जट से मास्क उतार देती है और माइका घबरा कर उसको पकड़ लेता है मुझे कुछ नहीं होगा माइका ये कह कर वो सांस देने लगती है और माइका कुछ नहीं कह पाता अगले शोट में दिखाते हैं कि माइका अकेला ही शटल क्योड जा रहा है तब सैम का वाइस ओबर बताता है कि हम चाहे कितने ही नए प्लैनेट्स का पता लगा ले पर प्रिथवी जैसा प्लैनेट्स हम को कही नहीं मिलने वाला हमने जो गलती करके इसको इतना बत्तर बना दिया है अब हमें खुदी धरती को पहरे जैसा बनाना पड़ेगा और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमें इंतजार करना होगा और सबर से काम लेना होगा लेकिन धरती को छोड़ कर जाने की कोई जरुवत नहीं है बलकि उसके नए माहौल में खुद को ढालने ना है अब अंत में दिखाते हैं कि सैम एक बीच पर खड़ी है और उसके साथ एक छोड़ा लड़का है जो शायद उसका और माइका का बेटा है सैम माइका के लिए मैसेज लिखती है कि प्रिथवी बहुत ही खुबसूरत है हवा भी साफ हो गई है जो लोग इसको छोड़कर जा चुके हैं उनसे कहो कि प्रिथवी की हालास से डरने के बज़ाए इससे अपनाने की कोशिश करें तो यहाँ पर हर कोई रह सकता है अब यहाँ की हवा धीरे धीरे साफ हो रही है और मेरे बालों को भी सहला रही है जिस प्रिथवी को हमने दूशित किया था वो अब अपने आपको निहारने की कोशिश कर रही है जीने के लिए इससे बहतर प्लैनेट नहीं मिल सकता हम दोनों तुमारा इंदिजार कर रहे है और इसी के साथ दोस्तों यह मुवी हाँ पर खत्म होती है दोस्तों इस मुवी का मकसद सिर्फ परदूशन और उसके खतोनाक असर के बारे में बताना नहीं है लाइफ में भी अगर हमार समस्या से दूर भागते रहे तो आखरे में समस्याओं का समंदर बन जाएगा और तब उन्हें सुल जाना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा इसलिए हमें किसी भी नई सिचुएशन में खोद को एड़प्ट करना सीखना होगा दोस्तों करें मुवी आपको पसंद आई हो तो इसको अपनी फैमली और फ्रेंड सरकल में जरूर शेयर करें साथ इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को तरण सब्सक्राइब कर दीजिए और फाइनली थैंक्स वर वाचिंग